नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप चंद्र, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे उत्तराखंड राज्य के निर्माण के समय जो आंदोलन हुए, जो समितियां बनी हैं उन पर, जो कि परीक्षा की दृष्टि से खासा महत्वपूर्ण होंगी। केवल हम उन्हीं तथ्यों पर चर्चा करेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से खासा महत्वपूर्ण हो जाती हैं। ज़्यादा विस्तार से इसमें चर्चा नहीं करेंगे क्योंकि अभी प्रदेश में दो बड़ी परीक्षाएँ आयोजित की जानी हैं, सोलह फरवरी और तेईस फरवरी। उसको ध्यान में रखते हुए कि रिवीजन के तौर पर इस वीडियो को हमने आपके लिए बनाया है और एक वीडियो की भी ये पूरी श्रृंखला हमने आपके लिए तैयार करी है, जिसमें कि जल्दी ही हम जो है ज़िलों से संबंधित जो है महत्वपूर्ण तथ्यों को आप तक पहुंचाएंगे, जिसमें ज़िले के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी परीक्षा की दृष्टि से जो महत्वपूर्ण होती है वो हमें हमने समाहित करने की कोशिश करी है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों से अवश्य साझा करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि हमारे चैनल पर अपलोड किए जाने वाले वीडियो के बाद आपको नोटिफिकेशन मिले और आप जो है कि जो भी जानकारी हम आप तक पहुंचाएं और उसका आप लाभ उठा सकें। और परीक्षा में अगर उससे संबंधित कोई भी प्रश्न अगर आप तक आता है तो आप बिना किसी निसंकोच झिझक के जो है सही तरह से प्रश्न का उत्तर दे सकें। तो शुरू करते हैं अपना ये वीडियो दोस्तों। पहले कुछ विविध तथ्य हमने यहाँ पर लिए हैं। 21 जुलाई 2013 को एनडीआरएफ की तर्ज पर जो है प्रदेश में जो है एसडीआरएफ का गठन किया गया। एसडीआरएफ का गठन कब? 21 जुलाई 2013 में किया गया है। और 1 जुलाई 2013 में जो है राज्य सरकार ने जो है नदी तटों पर जो है किसी भी तरह के निर्माण कार्य पर रोक लगा दिया, जिससे कि जो है नदी के जो है बहाव क्षेत्र प्रभावित न हो, किसी तरह से जो है दखलंदाजी न आए नदी के जो है बहने में, उस पर जो है निर्माण नदी तटों पर जो है निर्माण कार्य पर रोक लगा दी है इक्कीस एक जुलाई 2013 से, ठीक है। इसके अलावा जुलाई 2013 में ही जो है सात सदस्यीय एक समिति बनाई गई जो कि आपदा प्रबंधन समिति के नाम से जानी गई। आपदा प्रबंधन समिति का गठन कब किया गया है? जुलाई 2013 में। और इसमें सदस्यों की संख्या कितनी है? तो सात है। अगर पूछा जाए कि आपदा प्रबंधन समिति में जो एक सदस्यों की संख्या कितनी है तो सात है, जिसमें जो है छः सदस्य हैं और एक अध्यक्ष हैं, कुल मिला के जो सात सदस्य हैं, ठीक है, आपको याद रखना है। अब बात करते हैं उत्तराखंड से संबंधित जो भी पृथक आंदोलन जो हुआ था राज्य के लिए और उसमें जो भी जो भी घटनाक्रम रहा है उससे संबंधित जो महत्वपूर्ण चीज़ें रही हैं उस पर यहाँ पर केवल हम संक्षेप में जाने की कोशिश करेंगे, ज़्यादा विस्तार से बताएंगे नहीं आपको। इसके लिए हम अलग से अब अपना एक वीडियो बनाएंगे, वीडियो सीरीज चलाएंगे, जिसमें जो पूरा उत्तराखंड से संबंधित जितनी भी जानकारियाँ हर क्षेत्र की जो है गहराई से जाकर के आपको जानकारी प्रोवाइड कराएंगे। लेकिन यहाँ पर संक्षेप में सबसे पहले उत्तराखंड राज्य के गठन की मांग जो है पाँच और छः मई को 1938 में श्रीनगर, जो कि जो पौड़ी गढ़वाल में है श्रीनगर, श्रीनगर में जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में उठाई गई थी और पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस प्रस्ताव का स्वागत किया था, ठीक है, यानी समर्थन किया था प्रदेश में जो है अलग से जो है एक राज्य गठन की मांग को लेकर। कब किया गया था? 1938 में पाँच से छः मई के बीच में, जब श्रीनगर पौड़ी गढ़वाल में जो है कांग्रेस का विशेष अधिवेशन आयोजित किया गया था, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें 1938 में 1938 में जो है श्रीदेव सुमन ने गढ़देश सेवा संघ की स्थापना करी थी। गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कब की गई है? 1938 में की गई है श्रीदेव सुमन के द्वारा, और जो आगे चल करके जो है हिमालय सेवा संघ के नाम से जाना जाने लगा, ठीक है। अगर पूछा जाए हिमालय सेवा संघ की स्थापना कब की गई है, तब भी 1938 आपको आंसर देना है। और गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कब की गई है, तब भी 1938। किसके द्वारा की गई है? श्रीदेव सुमन के। दोनों एक ही हैं, आपको नाम याद रखना है, ठीक है। 1946 में दो है अनसुईया प्रसाद बहुगुणा ने कुमाऊं मंडल तथा गढ़वाल के लिए, कुमाऊं मंडल और गढ़वाल मंडल के लिए एक ही, एक अलग क्षेत्रीय जो है भौगोलिक इकाई की मांग करी थी, ठीक है। एक अलग से जो है भौगोलिक क्षेत्रीय इकाई की मांग करी थी, यानी कि जो है कुमाऊं और गढ़वाल मंडल जो पहाड़ी क्षेत्र है उसको मिला करके जो है एक अलग से जो है भौगोलिक इकाई क्षेत्र बनाने की मांग करी थी 1946 में अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा के द्वारा, ठीक है। बात करें 1946 में ही बद्रीदत्त पांडे के द्वारा जो है हल्द्वानी कांग्रेस सम्मेलन में, हल्द्वानी में कांग्रेस का सम्मेलन हुआ था और इसमें जो है पर्वतीय भूभाग के लिए एक विशेष वर्ग में रखने की मांग करी गई थी, ठीक है। पर्वतीय वर्ग, पर्वतीय जो क्षेत्र था उसको एक विशेष वर्ग में रखने की मांग करी गई थी उस समय 1946 में। किसके द्वारा? अगर पूछा जाए कि पर्वतीय क्षेत्र को या पर्वतीय भूभाग को एक विशेष वर्ग में रखने की मांग सर्वप्रथम कब उठाई गई या किसके द्वारा उठाई गई, तो बद्रीदत्त पांडे के द्वारा। कब उठाई गई? 1946 में। कहाँ उठाई गई? हल्द्वानी कांग्रेस सम्मेलन में, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें 1950 में हिमान, हिमाचल और उत्तराखंड को मिलाकर एक बृहद हिमालयी राज्य बनाने का जो है एक मांग करी गई थी और जिसके तहत जो है पर्वतीय विकास जन समिति का गठन किया गया। अगर पूछा जाए कि पर्वतीय विकास जन समिति का गठन कब किया गया, 1950 में, और इसमें पर्वतीय विकास जन समिति के तहत या किस समिति के तहत जो है या किस समिति के गठन के बाद जो है उत्तराखंड और हिमाचल को मिला करके एक बृहद हिमालयी राज्य बनाने की जो है कल्पना की गई थी, वह करी गई थी पर्वतीय जन विकास जन समिति के द्वारा, ठीक है, 1950 में, आपको याद रखना है। उन्नीस सौ सत्तावन में मानवेंद्र शाह ने जो है अपने स्तर से जो है पृथक राज्य आंदोलन चलाया था, यानी कि पहली बार जो है टिहरी रियासत के जो शासक थे मानवेंद्र शाह, उन्होंने जो है उन्नीस सौ सत्तावन में जो है अपने स्तर से जो है पृथक राज्य के निर्माण के लिए आंदोलन चलाया था, ठीक है, आपको याद रखना है। और इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें हम जो 25 और 24 जून, 24 और 25 जून उन्नीस सौ सड़सठ में रामनगर में जो है पर्वतीय राज्य परिषद का गठन किया गया था, जिसके अध्यक्ष थे दया कृष्ण पांडे, ठीक है, दया कृष्ण पांडे। अगर पूछा जाए पर्वतीय राज्य परिषद के अध्यक्ष कौन थे, तो दया कृष्ण पांडे। पर्वतीय राज्य परिषद की स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ सड़सठ में, 24 और 25 जून के बीच, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा उन्नीस सौ उनहत्तर में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना की। उत्तर प्रदेश सरकार पहले, क्योंकि उत्तराखंड पहले उत्तर प्रदेश राज्य में था, तो उत्तर प्रदेश राज्य के द्वारा, सरकार के द्वारा जो है पर्वतीय विकास परिषद की स्थापना की गई। कब की गई थी? उन्नीस सौ उनहत्तर में, राज्य के मतलब पर्वतीय क्षेत्र के विकास के लिए, ठीक है।
तीन अक्टूबर 1970 में पीसी जोशी ने कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया। कब किया था? कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किया गया था 1970 में, तीन अक्टूबर 1970। पूछा जाए कि कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा का गठन किसने किया? पीसी जोशी ने। कब किया गया? तीन अक्टूबर 1970 में कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा, ठीक है, आपको याद रखना है। इसके बाद 1972 में नैनीताल में उत्तरांचल परिषद की स्थापना की गई। उन्नीस सौ बहत्तर में नैनीताल में उत्तरांचल परिषद की स्थापना। पूछा जाए कि उत्तरांचल परिषद की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बहत्तर में। कहाँ की गई? नैनीताल में की गई, ठीक है। और 1973 में जो है उत्तरांचल परिषद के सदस्यों के द्वारा जो है दिल्ली के लोट जो है कि बोट क्लब में, बोट क्लब में जो है धरना दिया गया 1973 में। पूछा जाए कि उत्तरांचल परिषद के सदस्यों के द्वारा जो है दिल्ली के बोट क्लब में कब धरना दिया गया? 1973 में दिया गया, ठीक है। इसके अलावा 1976 में अगर बात करें, 1976 में जो है उत्तराखंड युवा परिषद का गठन किया गया। उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब? 1976 में। 1976 में उत्तराखंड युवा परिषद का गठन किया गया। और जो है कि इसी के द्वारा 1978 में जो है संसद का जो है घेराव करने की कोशिश की गई। पूछा जाए कि उत्तराखंड युवा परिषद के सदस्यों के द्वारा जो है संसद का घेराव करने कब करने की कोशिश कब की गई? तो 1978 में। और उत्तराखंड युवा परिषद का गठन कब किया गया? 1976 में, ठीक है। बात करते हैं अब आगे। उन्नीस सौ उनासी में, उन्नीस सौ उनासी में जो है त्रेपन सिंह नेगी के नेतृत्व में जो उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन किया गया, ठीक है। उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन किसके नेतृत्व में किया गया? त्रेपन सिंह नेगी के नेतृत्व में उत्तरांचल राज्य परिषद का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ उनहत्तर में, उनासी में, ठीक है, उन्नीस सौ उनासी, नाइनटीन सेवेंटी नाइन में, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटी नाइन में क्या किया गया? उत्तरांचल जो है राज्य परिषद का गठन किया गया। किसके द्वारा? त्रेपन सिंह नेगी के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें 25 जुलाई यानी 24 और 25 जुलाई के दौरान उन्नीस सौ उनासी में ही मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल का गठन किया गया। पूछा जाए कि उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना कहाँ की गई है? मसूरी में की गई है। कब की गई है? उन्नीस सौ उनासी में की गई है, 24-25 जुलाई के बीच, ठीक है। 24-25 जुलाई के बीच उन्नीस सौ उनासी में मसूरी में उत्तराखंड क्रांति दल की स्थापना की गई है, ठीक है। और जो है उन्नीस सौ सतासी में, उनासी में तो इसकी स्थापना हुई उत्तराखंड क्रांति दल की, और जो उन्नीस सौ सतासी में इसका विभाजन हो गया और इसका नेतृत्व जो फिर काशी सिंह एरी के द्वारा किया जाने लगा, ठीक है। विभाजन के बाद अगर पूछा जाए कि उत्तराखंड क्रांति दल का नेतृत्व किसने किया, तो काशी सिंह एरी के द्वारा किया गया, ठीक है। काशी सिंह एरी आपको याद रखना है। कब? उन्नीस सौ सतासी में जो है उत्तराखंड क्रांति दल का जो है कि विभाजन हो गया था, ठीक है। इसके बाद अगर बात करें उन्नीस सौ सतासी में, उन्नीस सौ सतासी में जो है हरि, हरिद्वार में जो है कि उत्तराखंड को उत्तराखंड को शामिल करने के लिए जो है राष्ट्रपति की जो है पहली बार ज्ञापन सौंपा गया था। यानी कि उन्नीस सौ सतासी में ही जो है हरिद्वार जो जिला था, हरिद्वार जिला है, यहाँ पर हरिद्वार है ये, हरिद्वार हरिद्वार जनपद को, हरिद्वार जनपद को जो है उत्तराखंड राज्य में शामिल करने के लिए राष्ट्रपति को ज्ञापन सौंपा गया था पहली बार उन्नीस सौ सतासी में, आपको याद रखना है, ठीक है। और उन्नीस सौ जो है सतासी में ही एक और घटना हुई थी जिसमें उत्तराखंड क्रांति दल के जो है त्रिवेंद्र पवार ने संसद पर पत्र बम फेंका था, ठीक है। संसद पर पत्र बम कब, पत्र बम जब किसने फेंका था? त्रिवेंद्र पवार ने उन्नीस सौ सतासी में फेंका था, ठीक है, संसद पर पत्र बम। 1988 में सोबन सिंह जीना के द्वारा जो उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना की गई। सोबन सिंह जीना के द्वारा कब की गई उत्तरांचल परिषद की स्थापना? उन्नीस सौ अट्ठासी में, ठीक है, सोबन सिंह जीना के द्वारा। बहुत बार पूछा भी गया है उत्तरांचल उत्तर उत्थान, उत्तरांचल उत्थान परिषद की स्थापना किसने की है? तो सोबन सिंह जीना ने। कब की है? उन्नीस सौ अट्ठासी में की थी, ठीक है। इसके अलावा उन्नीस सौ नवासी में, उन्नीस सौ नवासी में जो सभी दलों को मिलाकर जितने भी उत्तराखंड के क्रांति दल अभी तक बने थे, हमने आपको क्रांति दल हो गया, उत्तरांचल जो है कि उत्थान समिति हो गया, इसके अलावा जो हमने आपको बताया ये कि इसके अलावा हमने आपको बताया ये उत्तरांचल युवा परिषद हो गया, उत्तरांचल जो है कि परिषद हो गया, और कुमाऊं राष्ट्रीय मोर्चा हो गया, पर्वतीय विकास परिषद हो गया, इन सभी को जो है मिला करके, इन सभी को मिला करके जो है उन्नीस सौ नवासी में जो है एक उत्तरांचल संयुक्त मोर संघर्ष मोर्चा समिति बनाया गया, ठीक है। एक उत्तरांचल संयुक्त मोर्चा, उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष मोर्चा का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, नवासी में किया गया है, आपको याद रखना 1989 में, 1989 में किया गया है। किसकी स्थापना? उत्तरांचल संयुक्त संघर्ष मोर्चा की, ठीक है। और उसके बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में भाजपा ने जो है अपने चुनाव का जो घोषणा पत्र होता है उसमें उत्तराखंड को पृथक राज्य के रूप में शामिल किया था, यानी कि बोला था कि अगर हम सत्ता में आएंगे तो उत्तराखंड राज्य को जो है हम जो है कि अलग से जो है बनाएंगे, मतलब उत्तराखंड राज्य का हम गठन करेंगे, यानी अलग से उत्तराखंड राज्य बनेगा, ठीक है। अपने घोषणा पत्र में चुनाव में उन्नीस सौ इक्यानवे में शामिल किया था। और 20 अगस्त उन्नीस सौ इक्यानवे को केंद्र सरकार को ये प्रस्ताव उन्होंने भेज दिया था भाजपा के सदस्यों के द्वारा, ठीक है, भेजा गया था उन्नीस सौ इक्यानवे में 20 अगस्त को। और इसी समय एक और घटना हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में ही दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यानवे में ही जो है वामपंथियों के द्वारा, जो वामपंथी वर्ग थे, वामपंथी वर्ग के द्वारा उत्तराखंड, उत्तराखंड जो है मुक्ति मोर्चा, मुक्ति मोर्चा की स्थापना की गई। उत्तराखंड मुक्ति मोर्चा की स्थापना कब की गई है? उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई है, वामपंथियों के द्वारा। पूछा जाए कि उत्तराखंड मुक्ति मोर्चा की स्थापना कब हुई है, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में। किसके द्वारा की गई? वामपंथी नेताओं के द्वारा, ठीक है, आपको याद रखना है। और अब बात होती है 21 जुलाई उन्नीस सौ बयानवे में काशी सिंह ऐरी ने जो है जो है कि गैरसैंण को, गैरसैंण को जो है चंद्र, गैरसैंण का नाम चंद्रनगर रखा और जो है उसको जो है राजधानी के रूप में चुना, प्रस्तावित किया, ठीक है। गैरसैंण का नाम चंद्रनगर रख दिया था किसने? काशी सिंह ऐरी ने। अगर पूछा जाए कि गैरसैंण को राजधानी किसके द्वारा जो है बनाने का प्रस्ताव किया गया, तो काशी सिंह ऐरी के द्वारा। कब किया गया? तो उन्नीस सौ बयानबे में 21 जुलाई को, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों उन्नीस सौ तिरानवे में जनवरी, जनवरी की घटना थी उन्नीस सौ तिरानवे में कौशिक समिति का गठन किया गया। पूछा जाए कि कौशिक समिति का गठन कब किया गया है, तो जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में। इसने अपनी रिपोर्ट कब सौंपी? तो इसने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी मई उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। कौशिक समिति का गठन जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे में, अपनी रिपोर्ट कब सौंपी थी उसने? मई उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। तिरानवे में गठन हुआ था, चौरानवे में उसने जो है अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। और 21 जून को उन्नीस सौ चौरानवे में जो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो कौशिक समिति की जो सिफारिशों को स्वीकार कर लिया गया। पूछा जाए कि कौशिक समिति की सिफारिशों को कब स्वीकार कर लिया गया उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा, तो ये 21 जून उन्नीस सौ चौरानवे को किया गया, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों बात करें उन्नीस सौ चौरानवे की एक और घटना है, अगस्त की घटना उन्नीस सौ चौरानवे में आठ, आठ जो है पहाड़ी राज्यों, जो पहाड़ी जो क्षेत्र थे उनको मिला करके जो है उत्तराखंड बनाने का प्रस्ताव जो है विधानसभा में पास किया गया था, ठीक है। आठ जो पहाड़ी क्षेत्र थे, आठ पहाड़ी क्षेत्रों को मिला करके उत्तराखंड एक अलग राज्य बनाने का जो है प्रस्ताव पास किया गया अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है, विधानसभा में उत्तर प्रदेश की। इसके अलावा बात करें उन्नीस सौ चौरानवे में जो है विनोद बड़थवाल समिति ने जो है पृथक राज्य की जो है अनिवार्यता पर सुझाव दिए थे। अगर पूछा जाए कि पृथक राज्य की अनिवार्यता पर सुझाव किस समिति के द्वारा दिए गए, पृथक राज्य की अनिवार्यता पर सुझाव किस समिति के द्वारा दिए गए, तो विनोद बड़थवाल समिति के द्वारा, विनोद बड़थवाल समिति के द्वारा दिए गए थे पृथक राज्य अनिवार्यता पर सुझाव। कब दिए गए थे? उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। अगर इसके बाद आगे जो है वो एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को खटीमा गोलीकांड हुआ था। प्रदर्शन कर रहे लोगों पर गोली चलाई दी गई थी, जिसमें 25 लोग मारे गए थे, 25 लोग यहाँ पर मारे गए थे खटीमा गोलीकांड में। ये घटना थी एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे की। और एक सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में तो खटीमा कांड हुआ था, लेकिन दो सितंबर अगले ही दिन उन्नीस सौ चौरानवे में, दो सितंबर अगले ही दिन उन्नीस सौ चौरानवे में मसूरी गोलीकांड हो गया था। मसूरी कांड में जो है कि सात लोग यहाँ पर मारे गए थे, मसूरी कांड में सात लोग, खटीमा गोली कांड में पाँच लोग मारे गए, पच्चीस लोग मारे गए थे, ठीक है। खटीमा पच्चीस, मसूरी में सात। घटना कब की है? एक, एक सितंबर जो है उन्नीस सौ चौरानवे में खटीमा गोलीकांड, दो सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में मसूरी गोलीकांड हुआ था, ठीक है। और तीन अक्टूबर को जो है हुआ था, तीन अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को जो है क्या हुआ था, मुजफ्फरनगर हिंसा हुआ था, ठीक है, आपको याद रखना है। अभी नीचे बात करेंगे उस पर भी। 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे को, 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे रामनगर में जो छात्र छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन किया गया, ठीक है। रामनगर में छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन कब किया गया? तो आपको याद रखना है, छात्र युवा संघर्ष समिति का गठन किया गया था रामनगर में। एक मिनट दोस्त, थोड़ा सा। 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में रामनगर में किया गया था छात्र युवा संघर्ष समिति। पूछा जाए कि छात्र युवा संघर्ष समिति की स्थापना कहाँ की गई है? रामनगर में की गई है। कब की गई है? 18 सितंबर उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे की बात होती है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे रामपुर तिराहा कांड हुआ था, मुजफ्फरनगर रामपुर तिराहा, जिसमें छह लोगों की मौत हो गई थी 2 अक्टूबर को, ठीक है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में रामपुर तिराहा कांड। और 3 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में जो है पूरे उत्तराखंड में हिंसक प्रदर्शन हुए थे, जिसमें जो है सात लोग जो है शहीद हुए थे, ठीक है। सात लोग यहाँ पर शहीद हुए थे उत्तराखंड में पूरे हिंसक प्रदर्शन के दौरान। कब? तीन अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे को। याद रखना है कि मुजफ्फर तिराहा कांड कब हुआ था? मुजफ्फर तिराहा कांड जो था दोस्तों वो आपको दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था, ठीक है। दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे याद रखना है, दो अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे में रामपुर तिराहा कांड, ठीक है। और 25 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में उत्तरांचल आंदोलन संचालन समिति ने जो है संविधान बचाओ यात्रा निकली थी। जो उत्तरांचल आंदोलन संचालन समिति थी, जो भी उत्तराखंड के पृथक राज्य के पृथक राज्य के निर्माण के लिए जो आंदोलन चलाया जा, जा रहा था, उसके जो संचालन का जो कार्य करी थी उस समिति के द्वारा संविधान बचाओ, पूछा जाए कि संविधान बचाओ रैली कब निकाली गई? संविधान बचाओ रैली जो है पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में, पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में यहाँ पर निकाली गई थी, ठीक है। पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में संविधान बचाओ रैली। दस अक्टूबर उन्नीस सौ पिचा, दस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे में, दस नवंबर उन्नीस सौ पचानवे में जो है श्रीयंत्र टापू श्रीनगर में जो था वहाँ पर जो है यशोधर बैजवाल और जो है रमेश रावत की यहाँ पर मृत्यु हो गई थी श्रीयंत्र टापू पर, ठीक है। श्रीयंत्र टापू पर यहाँ पर जो घटना घटी थी उसमें रमेश बैजवाल, यशोधर बैजवाल और राजेश रावत की मौत हुई थी, ठीक है। यशोधर बैजवाल कब श्रीयंत्र टापू की घटना कब हुई थी अगर पूछा जाए तो श्रीयंत्र टापू की घटना जो है उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी दस नवंबर में, ठीक है। और इसके अलावा जो है उन्नीस सौ छिहत्तर, छियानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में जो है एच डी देवगौड़ा ने लाल किले के से प्रथम बार घोषणा करी कि जो है उत्तराखंड राज्य बनाया जाएगा, ठीक है। किस पूछा जाए कि जो है किस प्रधानमंत्री के द्वारा उत्तराखंड के निर्माण की उत्तराखंड पृथक उत्तराखंड जो है बनाने की घोषणा की गई, वो एच डी देवगौड़ा उन्नीस सौ छियानवे में, पंद्रह अगस्त की बात है रही, ठीक है, पंद्रह अगस्त में। और इसके बाद अगर बात करें तो सत्ताईस जुलाई 2000 को, 27 जुलाई जो है 2000 उत्तर प्रदेश जो है पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में पेश किया गया। पूछा जाए कि उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक लोकसभा में कस, कब पेश किया गया? तो 27 जुलाई 2000 में। 27 जुलाई 2000 को उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, सॉरी, उत्तर प्रदेश जो है पुनर्गठन विधेयक बिल लोकसभा में पेश किया गया। और एक अगस्त को, एक अगस्त जो है 2000 को लोकसभा और 10 अगस्त को राज्यसभा के द्वारा इसको पारित किया गया, ठीक है। जो ये उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक बिल था जिसको 27 जुलाई 2000 में जो है 27 जुलाई 2000 में लोकसभा में पेश किया था, वह लोकसभा में पा, पारित कब किया गया? वो जो है एक अगस्त 2000 में पार, पारित किया गया, राज्यसभा में 10 अगस्त में पारित किया गया। और राष्ट्रपति जो उस समय आर के नारायण थे, उन्होंने जो है 28 अगस्त 2000 में जो है इस पर हस्ताक्षर कर दिए और अपनी अनुमति दे दी थी, ठीक है, हस्ताक्षर कर दिए जो भी उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक बिल था और उत्तराखंड राज्य को बनाया गया इसके साथ ही, ठीक है। 9 नवंबर 2000 को जो है उत्तराखंड राज्य बन के तैयार हो गया था। और जो है इसके साथ ही जो उधम सिंह नगर था, उधम सिंह नगर इसको जो है उत्तराखंड राज्य में जो है शामिल करने के लिए जो है एक कमेटी बनी थी, उस कमेटी का नाम था जॉर्ज कमेटी, ठीक है, जॉर्ज कमेटी। पूछा जाए कि जॉर्ज कमेटी किससे संबंधित है, तो जॉर्ज कमेटी जो है दोस्तों आपकी उत्तर प्रदेश से जो है उधम सिंह नगर को उत्तराखंड राज्य में शामिल करने को लेकर के था, ठीक है। उत्तर प्रदेश में उस समय था उधम सिंह नगर, तो उधम सिंह नगर को उत्तराखंड में जो है शामिल करने के लिए इस समिति का गठन किया गया था, जॉर्ज समिति का गठन, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर इसमें हमने कोशिश करी कि जितने भी इससे संबंधित क्वेश्चन थे वो आप तक पहुँचाने की, प्रदेश में जो भी अलग राज्य गठन से संबंधित जो भी आंदोलन हुए थे, जो भी समितियाँ बनी थी, तो ये आपको ध्यान रखना है। परीक्षा की दृष्टि से जो भी महत्वपूर्ण है वो चीज़ें हमने कोशिश करी, ज़्यादा विस्तार से हमने नहीं बताया है। और उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें, दोस्तों से वीडियो शेयर करें ताकि वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके आने वाली परीक्षाओं के लिए। और एक, एक और हमने यहाँ पर एक सूचना यहाँ पर और आपके सामने है दोस्तों, ये गढ़वाल जो है जागृत सभा की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में पौड़ी में की गई थी, ठीक है। किसके द्वारा की गई थी? ये जो है प्रताप सिंह नेगी और उमानंद बड़थवाल के द्वारा। उमानंद बड़थवाल थे, प्रताप सिंह नेगी थे। पूछा जाए कि गढ़वाल भ्रातृ संस्था की स्थापना, जागृत जो संस्था थी गढ़वाल की जन जागरण से संबंधित जो संस्था थी, यानी कि उसकी स्थापना कब की गई? उन्नीस सौ उनचालीस में। कहाँ पर? पौड़ी में, ठीक है। गढ़वाल जागृत सभा उन्नीस सौ उनचालीस में पौड़ी में, ठीक है। तो दोस्तों इसके साथ ही इस वीडियो को पर यहीं, इस वीडियो में यहीं तक, और मिलेंगे आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। अपनी तैयारी जारी रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, हमेशा मुस्कुराते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।